कैसा लगेगा जब रोजाना आपको अपने पास के थाने में जाकर हाजिरी देनी पड़े, वो भी बिना किसी गुनाह के। आपको कहीं भी घर से निकलने के दौरान अपने गले में अपना पहचान पत्र एक कुत्ते के पट्टे की तरह लटकाना पड़े, आपकी संपूर्ण आजादी को छीन लिया जाए या यूं कहें कि आपके समस्त मानव अधिकारों को छीन लिया जाए। नमस्कार, मैं विनोद यादव आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने सरल हिस्ट्री यूट्यूब चैनल पर। आज के वीडियो में बात करेंगे एक काले कानून के बारे में जिसने मीणा समाज की आजादियों पर काले साए की तरह ग्रहण लगा दिया था। उस कानून का नाम था जरायम पेशा कानून। उस समय जयपुर राज्य में उस कानून की काली छाया में मीणा जाति को जरायम पेशा मानकर मीणों के परिवार को समीप के थानों में अपना पंजीकरण करवाना अनिवार्य कर दिया गया था। पंजीकरण केवल वयस्क स्त्री पुरुषों का ही आवश्यक नहीं था, बल्कि 12 वर्ष के बच्चों को भी पंजीकृत होना पड़ता था। यानी कि जो बच्चा 12 साल का हो जाता था उसे थाने में हाजिरी देना भी अनिवार्य था। इस प्रकार सदैव स्वच्छंद विचरण करने वाले मीणा जाति के लोगों के सामान्य मानव अधिकारों को भी छीन लिया गया था। शादी ब्याह और मौत जैसे मौकों पर भी गांव से बाहर जाने के लिए मीणों का पहचान पत्र अपने गले में लटकाए रखना आवश्यक था। इस प्रकार के भयानक और अमानवीय अत्याचार मीन वंश के इन लोगों को झेलने पड़े थे जो कभी शासक रह चुके थे। इस कानून की आड़ में सरकारी अधिकारी मीणों से बेगार मतलब घूस भी लेने लगे थे और उसके बदले में बाहर आने जाने देते थे। मीणों की हाजिरी के लिए एक रजिस्टर तैयार करवाया गया था और उस रजिस्टर में जी इकतालीस और जी पचास फार्म लगे होते थे। उन फार्मों में पंजीकृत मीणों को अपना विवरण दर्ज कराना पड़ता था। उनको आदेशनुमा पट्टा अपने पहचान पत्र के साथ लोहे की नाल में डालकर गले में लटकाए रहना पड़ता था और इस परिचय पत्र को राह में पड़ने वाली पुलिस चौकी में दिखाना होता था और अपनी हाजिरी लगवानी होती थी। और जब वापस लौटते थे तो उस समय थानेदार को अपना दोबारा से परिचय पत्र दिखाकर ही वापस आ सकते थे। बिना अनुमति पत्र के वे ऊंट, घोड़ा या साइकिल जैसी सवारी भी नहीं रख सकते थे। अपनी सुरक्षा के लिए वे शस्त्र के रूप में केवल एक लाठी रख सकते थे और दफा 28 के तहत मीणा जाति का कोई भी व्यक्ति कोई हथियार तो दूर घर में चाकू तक भी नहीं रख सकता था। इसके अलावा जरायम कानून के अंतर्गत घर छोड़ने वाले मीणों को पुलिस चौकी से छह घंटे पूर्व अनुमति लेनी पड़ती थी और इसकी प्राप्ति के लिए उन्हें रिश्वत तक देनी होती थी।
इसके अतिरिक्त मीणों का शोषण बेगार के माध्यम से भी किया जाता था, यानी कि थानों में उनसे पानी भरवाया जाता था, मूंज कुटवाई जाती थी, घास खुदवाना, तेल की मालिश करवाना और कपड़े धुलवाना आदि काम उनसे बेगार के रूप में करवाए जाते थे। पुलिस ही नहीं, इसके अलावा गांव का जो मुखिया होता था, जो हाजिरी लिया करता था, वो भी उनसे बेगार के रूप में उनसे काम करवाता था और तब उनको बाहर जाने की इजाज़त देता था। यानी कि अपने ऊँटों को और अन्य पशुओं को उनसे चारा डलवाते थे तथा खेती के अन्य काम भी उन लोगों से करवाए जाते थे। दोस्तों, अब बात करते हैं आखिर ये कानून लगाया क्यों और किसने लगाया। दोस्तों, अंग्रेजों द्वारा गुलामी का विरोध करने वाले और हजारों साल से अपनी जंगल जमीन को पाने के लिए गोरिल्ला पद्धति से हमले, लूट मार करने वाले और अमीरों के धन को गरीबों में बांटने वाले लोगों को किसी समय डकैत, चोर और अपराधी कहा गया और आजादी का संघर्ष करने वाले लोगों और समुदायों पर जरायम पेशा कानून लादकर दमन करने का प्रयास किया गया, जिसे जरायम पेशा कानून कहा गया, जिसमें जरायम पेशा कानून से शासित जातियां राजाओं और अंग्रेजों और पुलिस के रहमो करम पर जिंदा रहती थी। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो इसको लाइक करना, शेयर करना और पहली बार अगर saral history यूट्यूब चैनल का वीडियो आप देख रहे हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ रोजाना आपको ऐतिहासिक जानकारियों वाले वीडियो देखने को मिलेंगे। मैं आपसे मिलता हूँ जल्द ही नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।